तो फिर ऐसे तो कानी बहुत बड़ी है बड़ आपको शॉट में बता देता हूँ कि April 2023 में मैंने अपने कैमरे से कुछ वीडियो शूट करी थी अपने यूटूब चैनल के लिए मैंने सारा जितना भी मेरा वीडियो शूट हुआ था वो मैंने अपने फोटो वीडियो कहाँ चलेगी पता नहीं कब मैंने डिलीट कर दी मुझको कुछ नहीं पता मुझे कुछ भी आद नहीं आ रहा आज मैंने अपने लैपटोप में सोचा कि भी मैंने आज एडिट कर दूँ आप लोगों के लिए वो वीडियो डाल दूँ बना के शॉट बना के डाल दूँ तो सारा का सारा एटा डिलीट हो गया तो ङ verm दो अब मैंने पंद्राइप में करंकर गयोंगा तो सबसे इसे भी आपने data डिलीट कर दिया हो ना तो इसी process को follow कर लेना वाईस आपका data recover हो जाएगा और free of cost होगा, कोई paysan नी देना, कोई charge नी देना free of cost 100% data recover हो जाएगा सबसे बढ़िया बात बदा दो इस software की मैं यहाँ पर आपको दो software के बारे में बताऊगा जो पहला software होगा वो आपको unlimited आपका data recover करके देगा कोई limit नहीं है आपका data 1 MB का हो, 1 TV का हो, 1 GB का हो कोई limit नहीं है, सारा data recover हो जाएगा और दूसरी है जो आपका software में आपको review करके दिखा रहो हूँ उसके अंदर आप अपना limited data recover कर सकते हो, 2 GB तक कर सकते हो बट उसमें आपको कुछ advanced features मिल जाएंगे तो यहाँ पर मैं दौरों के demonstration देने वा रहा हूँ, live में तो मैं आपको step by step process बताऊँगा और सबसे बड़ी बात यह है, इसको धान से सुनना कि आपका data यदि delete हो जाता है, आपके folder से delete हो जाता है कई से भी delete हो जाता है जिस location7778 जब तक कोई भी data टामत डालना कोई भी data copy paste हो उस location पे जब तक वो data recover नहीं हो जाता यादि गलती से आपने data डाल दिया गलती से data copy paste कर दिया उस location तो क्या होगा जो last data अपका डला है उसके लिधर जो last data copy paste होए वही recovering होगा मतलब वही लोकेशन का जो डेटा है जो लास्ट में डला है वही रिकावर होगा तो यहाँ पर ओवर्राइड मत करना कोई कि चांस इस बहुत कम हो जाते हैं मतले ना कोई भी जाधे डेटा डिलीट हो गयाना इमीरेटी रिकावर कर देना जाधा ताइम मतलगा पड़ाक से डाउनलौड करना खताब से रिकावर हंड्र परसंट होगा नई नहीं हो रिकावर तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना बाइस चलता हुआ ठीच कंप्यटर की हुआ है इसी फोल्टर के अंदर डेटा था सारा डेलीट हो गया पता नहीं कहां चला गया कौन खा गया कौन निगल गया कुछ नहीं पता डेलीट सारा डेटा हो गया वह जो नहीं पता जीरो फाइल से हैं या पर कोई भी डेटा नहीं है अब इसी फोल्टर के अंदर से सारा का सारा डेटा मैं रिकावर करूँगा क्योंकि मुझको मेरा इंपॉर्टेंट डेटा है चाहे वो इंपॉर्टेंट हो या ना हो बट आपको दिखाऊंगा रिकावर करके इसी फोल्डर के अंदे तो आपको सबसे बहुत सौफटर डाउलोड करना है गूगल पर जाना है रि पर रिट दिक करना क्या है जो भी करना पर इंता तो इस दिक्कत कर देना है ऑपको करोगे अपना लैपटाप का कोई सचैनक सर्काना है जिस भी लोकेशन से गिलीट हुआ है उसी लोकेशन को आपको स्लेक्ट करना है ओध यहाँ पर पहले बहुत सा तौन कृटेंट तो भाई इसी तरीके सिस्ट मैंने इंस्टॉल कर लिया रिबूट नहीं करूंगा लेटर करती है मैंना ओप्शन टीक है अब शॉटकट को मैंना ओपन किया मेरा जो फोल्डर जहां से डेलेट हुआ है उसको स्लेट करूंगा तो यहां पर देख सकते काफी सारे ओप्शन सा जाएंगे आपका अधी पर्टिकुलर कोई कोई डौकुमेंट है वीडियोग़ कुछ भी है जिस लोकेशन से हुआ है अस minist स्या प्र में मत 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 करें टम फोलड़ तो यहां पर मैंने सिंपल सा canon direct ब्राउस करने की जरवत भी नहीं है लोकेशन डालो, डीप स्केन करोगे तो बहुत सारी चीज मिल जाएगी, पुरानी जन्रम करनली मिल जाएगी, तो आपको वही मिलेगा, जो लास्ट में डीलिट हुआ है, यहां पर देखो, घ्यान से देखना, इस लोकेशन को देखना, क्योंकि लास्ट जो मेरे वीडियो प ताकि जो orange color में है वो recover करने के chances है वो कम है, क्योंकि इसमें 3 step है, पहली step green, orange और red, green का मतलब अभी delete हुआ है, orange का मतलब उससे पहले delete हुआ है, और red है वो उससे भी पहले delete हुआ है, मतलब data तो दिया है इसने, पर वो override हो हो के आपके पास आया है, तो जो last मेरा 3 data था, वो यह अब आपको first software and second software में यही difference देखने वाला है कि यह जो रिकुवा है, यह क्या काम करता है और जो दूसरा software है, वो क्या काम करता है तो वीडियो कुल कुल ध्यान से end तक देखते रहे न, सब कुछ बता चल जाएगा यहाँ पर आपको देख सकते हैं, मैं नोके कर दिया है और यहाँ पर जो फोल्डर मनाया है मैंने desktop पे अब आप देख सकते हैं, जो मैं एडिट करने के लिए यूज़ कर रहा था वो आचो फिल भाई, ठीक है यह मतलब कोई जाएदा खास शॉट्स नहीं थे यह नॉर्मल आपको दिखाने के साब से रिकावर करें मुझे ठीक है, डेटा हम तो मेरा और भी जादा था पर वो भी रिकावर करूँगा मैं अभी ठीक है, तो यहाँ पर यह तीनो वीडियो रिकावर हो गई है प्रॉपरली हो गई है, कोई दिक्कत नी है अब मैं आपको औरेंज वाली करके देखाऊ हुआ कि क्या मेरी औरेंज वाली rekaver हो सते हैं उरेंज वाली में poor, very poor, very poor मतलब, बहुत ही खराब स्टेट में मतलब metakies जो है जो over hidden, जो कि बहुत सकते, clusters है वो यहाँ पर इतने जादा override हो गए है कि एक के उपर एक के उपर लेयर चड़ गई है उसका डेटा जो आया बुग ब्रेक हो गया अंदर से मेटा की आपकी खराबी हो चुकी तो डेटा रिकवर होने के चांस उसमें काम है तो यहाँ पर मैंने फिर भी देखो यहाँ पर इसने कुछ मेरी फाइल करती है दो नहीं ह है यह होग आफ ऐसे अ रेकावर होगे है मतलब यह मेरी कवर हो गई है और जहां पर यह मेरी डिकवर नहीं हुए है इसके अंदर एरर आ जो यह तो एक यह प्ले डी लाओर हो यह तो इसका मतलब है कि पॉर वाले भी रिकावर होता है आप बैट वाले रिकावर नहीं होते हैं इस बाइत की जरूफर हो कहीं 5 थीडिए कय Tribus हीर भरें इस स不好 रेकला है। कोर सबर्द क्लिय्त हुने को cut चांस में एक लिए युदि भराव करें तो उसका आपको और जूर। तो यहां पर मैं पहले देख लेता हूँ कि red वाले मेरे रिकवर होगे हैं कि नहीं हो रहें तो मैंने उसको फिर भी ट्राइ करा क्योंकि आप ही कमेंट्स आयते हैं कि सर फाइल ओपन ही नहीं होती है तो वह यह वाली फाइल से हैं जिनका जो क्लस्टर वह दूसरे पर ओवर्राइड हो गया है मतलब आपका डेटा अन्रिकोवरल कंडिशन में है आपका डेटा इसलिए है क्योंकि आपने उसके इंदा मल्टीबल टाइम्स पेस्ट कॉपी पेस्ट कर दिया उसी लोकेशन पर तो जो लास्ट डेटा डेलीट हुआ ता ज क्योंकि उसमें सारा डेटा आपका स्कैन होता है अब आपको सेकंड टूल के बारे में बताता हूं जो आपको डाउनलूड कर लेना चाहिए ठीक है बाई ने बोल दिया ठीक है तो यहां पर इजे यूएस डेटा रिकवरी का सॉफ्टेर है ठीक है इसको फ्री में डाउनल तो यह है तो यहांपर में उसी लोकेशन को सपोल्डर करके तो मैरी से डिलिट हुआ है उसी लोकेशन उसी फोल्डर को से करणे वाला हूं और उसी लोकेशन से मैं अब यह उपने डेटा इसकान करके रिकवर करके चेक करुगा और दोनके क्akteिं आपके बेर्स में वो देखते हैं कि नहीं देखते हैं इसमें पता चल जाएगा तो गाइस देखो एक फोल्डर के अंदर से इसने एक में टूकी है इसने इतिती सारी यह वैप साइट है इस वैप साइट पे लिखा हुआ है कि फॉड़ा थाइम लगेगा अब देखते हैं इसने कितना डेटा कर दिया है 20% में 20 पर दब 16-1700 वो फाइल्स कहां से आ गई वाई समती सारी इतनी सारी फाइल्स इस फोल्डर के अंदर ने थोड़ा कंफ्यूजन है देखते हैं मुझे इसा लग रहा है कि इसने पूरी ड्राइबी स्कैन कर दी एक फोल्डर के अंदर इतनी सारी फाइल्स 1899-2525 इतना कैसे हो सकता है डिया मुझे बिया कि मानना पटाए कि देटा था इसके अंदर ये डेटा ये टेटा था तो सई पर फिर भी इसने कितला data recover कर रहा है आप देख सकते हो तो अब आपको इस condition में क्या करना है इस condition में बताजिता हूं आपको पर्टिकुलर फोटो का नाम या पर आपकी वीडियो का नाम पता है ठीक है तो आपको simply उस वाले चींज को से आपके सलेट कर देना उस वाले को उस पर्टिकुलर नेम से सर्च करना है और सेम टिक करके आपको डाउनलोड कर लेना है मतला recover कर लेना है क्योंकि यहां पर मुझे ऐसा लग रहा है कि इसने मेरा सिर्फ एक फोल्टर के चक्कर में पूरी ड्राइब को स्कैन कर दिया ठीक है शायद हो सकता है इसका कुछ बग हो या पर हो सकता है कि मेरा इस पर्टिकुलर फोल्टर के अंदर जारा डेटा हो मुझे याद नहीं कि मेरा परला डेटा कप डेलेट हुआ तो इस तरीके से आप अपने बगई डेटा को पूरा रिकावर कर सकतो हाँ मेरी प्रीविएस वीडियो इस लिंक के अंदर काफी सारी डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको वीडियो मिल जाएगी पेड टूल भी है प्री टूल भी है मैंने पता बोल सकते हैं कि अल्मोस्ट मैंने सारा का सारा डेटा रिकावरी को कवर करा हुआ है अपने प्रीविएस वीडियो में काफी सारे पेड शॉप्टर के बारे में बताया हुआ है पता हुआ हंदर परसंट जो जैनल सॉप्टर से नो उसी का पूल है तो वीडियो के लिए लाइक करते ना चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करते हो क्या दिखकाते हैं मिलते हैं एक्स वीडियो में दो बाबाई थैंक्यों वाच जैने ताय करते हुआ करते हुआ है जैनेरे ज disp Minist comes ढक्स वीडियो में में दोका हुआ है सलीोð को सब खखे हैं जैनल । पर अबें 24 aún करते हैं और फर्र उसीक्सान